भदोही में शवों के पोस्टमार्टम के लिए परिजनों से अवैध वसूली का मामला सामने आया है। मामला तब सामने आया जब चौरी थाना इलाके में सड़क दुर्घटना में एक युवक की मौत के बाद उसके पोस्टमार्टम के लिए कर्मचारी सुविधा शुल्क के नाम पर एक हजार रुपए और अंग्रेजी शराब की मांग की। मांग पूरी नहीं करने पर कर्मचारी ने पोस्टमार्टम करने से मना कर दिया। बेबस और मजबूर परिजनों ने सौदा स्वीकार कर लिया, लेकिन इसी दौरान परिवार के एक सदस्य ने इसका वीडियो बना लिया। वीडियो में साफ देखा जा सकता है कि मानवता को शर्मसार करने वाले इस हरकत में पुलिसकर्मी भी शामिल है।
हम लोग शाम को लाश लेकर गए, पुलिस रखवाई, इसके बाद हम लोग चले आए। तो सुबह में गए दस बजे, नौ बजे ले तो डॉक्टर भी आए और जल्लाद भी आया। तो जल्लाद पहले हमको लोग को पुर्जा दिया कि इतना इतना सामान लिया ये। तो दारू बोला कि हिंदी नहीं चाहिए, अंग्रेजी चाहिए। तो पौआ लिया तो पौआ नहीं लिया, तो अद्धा लिया है दो सौ साठ का, तो दिए। तो मामला फिर फंस गया पैसा वाली। तो पैसा कह रहा था कि एक हज़ार से कम नहीं लूँगा, नहीं काम नहीं करूँगा। तो होते जाते हम लोग थे कई पच्चीस पचास आदमी, तो इकट्ठा करके उसको आठ सौ रुपये दिए। तो जब आठ सौ रुपये पुलिस के हाथ में दिए तो जल्लाद को दिया।
अच्छा वहाँ पे सिपाही भी मौजूद था।
हाँ, बीच में सिपाही था। तो बुलवाया तो हम लोग आठ सौ रुपये होते जाते दिए। तो वो काम किया, जल्लाद के दिया तो जल्लाद काम स्टार्ट किया।
अच्छा और पैसे अगर नहीं लेता तो काम नहीं करता।
नहीं, वो बोल रहा था कि सब लोग बाहर चलो, वकील इतना पैसा चाहिए तब हम काम करेंगे।
हम्म।
वहीं इस मामले की वीडियो देखने के बाद मुख्य चिकित्सा अधिकारी ने जांच कर कार्रवाई के आदेश दिए।
हाँ, ये बहुत दुखद की बात है आप जो बता रहे हैं। अभी तक तो मुझे संज्ञान में नहीं आया था, अभी आप बता रहे हैं, आप वीडियो भी देख चुकी हूँ। तो अभी जो भी दोषी पाएंगे मैं तुरंत उसके खिलाफ एक्शन लूँगी, तो सस्पेंड भी करा देंगे।
जिस खाकी पर सुरक्षा और न्याय की जिम्मेदारी है, वही खाकी मानवता को शर्मसार करने के खेल में शामिल हो तो उसे न्याय की क्या उम्मीद की जा सकती है। भदोही से महेश जायसवाल की रिपोर्ट।